कि आपको बहुत जल्ली घुसा आता है, कोई भी अगर आपके suggestions को ignore करता है, या फिर game खेलते वक्त आप जल्ली eliminate हो गए, तो आप argue करने लगते हैं, या फिर आपसे कोई भी informally बात करता है, तो आप उस इंसान पे भी चिला चिला के बात करने लगते हैं, या फिर आपको short tempered या anger management issues है, ऐसा कहिने पर भी आप ignore करने लगते हैं, उनकी बातों को और जगडा करने लगते हो, तो हम आपको बता दे कि जी हाँ, आपको anger management issues है, अगर आपको गुसा नहीं आता है, तो ज्यादा weird होता है, पर anger को control करना भी आपको आना जरूरी है, क्यूंकि एक point पर जाकर anger ना control करने के वज़े से आपके relationships और health को effect होगा, और इसलिए आज हम आपको बताएंगे कि कैसे आप अपने anger को control कर सकते हैं, पर दोस्तों, अब शुरू करने से पहले, हमारे चानल से latest update पाने के लिए, हमारी चानल आज काई गुरू को subscribe करना ना भूले, Think before you speak, situation के गर्माहट में कुछ भी बोल देना बहुत आसान होता है, पर उसके बाद उन बातों पर regret करना बहुत हार होता है, और इसलिए दो मिनिट लीजे कुछ भी बोलने से पहले और सोचा करे, Once you are calm, express your decision, अगर आप situation के वक्त ही आर्ग्यू करने जाएंगे, तो of course ज्यादा जगड़ा होगा, और सबसे ज्यादा feelings hurt होगी, इसलिए कोई भी decision उस वक्त मत लीजे, क्योंकि वो कही न कहीं गलत हो सकता है, जब आपका गुसा शान्त हो जाए, तब आप decision लीजे और बात क whisk walk या फिर running करने जाएंगे, अब physical activities भी कर सकते हैं जिसके वज़े से अपका mind divert हो जाएगा और आप refreshed हो जाओगे, तेक अ time out, time out सिर्फ बच्चों के लिए नहीं है, अपने आपको short breaks दीजे दिन में, जब आप बहुत stressful हो जाते हैं तब, इसलिए time out लेते रहें, identify possible solutions, ये स सोचे कि कैसे आप इस problem को solve करेंगे, अपने आपको याद दिलाते रहें कि गुस्य से कुछ नहीं बदलेगा और कामली solutions ढूंडे और उस पर काम कीजिए, stick with मैं मुझे statements, criticizing या फिर blame game करने से पहले मैं मुझे से अपनी बाते शुरू कीजिए, जैसे कि मुझे पसंद नहीं कि तुमने सिंक में बरतन बिना दोय छोड़ दिये, don't hold a grudge, forgiveness एक ऐसा टूल है जो एंगर कंट्रोल में बहुत ज्यादा काम आता है, अगर आप पहले से ही negative feeling को give up करके, bitterness को दबा कर, sense of injustice भी भूल कर, अगर आप सोचेंगे तो आप कम argue करेंगे और गुसा भी कम करेंगे, gr forgive करना और forget करना उससे भी ज्यादा काफी relieving है, use humor to release tension, आप जबी गुसा होते है तो कोशिश कीजिए कि आप joke create करें ताकि argument और situation ज्यादा ना बिगड़े, पर sarcasm avoid करें क्योंकि आप शायद सामने वाली feeling को और भी ज्यादा hurt कर देंगे और आपको पता भी नहीं चालेगा, Practice Relaxation Skills, जब बहुत ज़्यादा गुसा आता है तब भी relaxation skills को use करिए, deep breathing exercising, relaxing scene imagine करिए, या फिर take it easy control जैसे words को use करें ताकि आपके mind को manipulate करके काम हो सके, Know when to seek help, एंगर को control करना कोई challenge से कम नहीं है, इसलिए अपने दोस्तों या family members से help और support लेने में hesitate ना करें, गुसा बहुत आसानी से आ जाता है, पर उसको control करना बहुत hard होता है, इसलिए हमेशा smile करते रहें, तो शायद आपको कम गुसा आएगा, तो दोस्तों थे नहीं कुछ आसान टिप्स जिससे आप easily अपने एंगर को control कर सकते हो, तो एंगर management टिप्स से जूड़ी आपके पास और भी कुछ जानकारी है, तो हमें comment section में ज़रूर लिखे, और अगर आपको यह हमारा वीडियो पसंद आया होगा, तो इसे like, share and comment ज़र करें, और अगले वीडियो तक के लिए अलविदा दोस्तों धन्यावाइए